नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Harish Academy. मैं हूं हरीश और आज मैं आपको एक न्यूज़ देने जा रहा हूं। इससे जो है एमपी के बाहर के निवासी जो हैं उनके लिए ये सरकारी गिफ्ट कहा जा सकता है इसको। यहां पर दैनिक भास्कर की एक आज की न्यूज़ है, आज यानी मंगलवार की न्यूज़ है और इसमें स्पष्ट दिया गया है कि इस बाहरी को सरकारी गिफ्ट और कैबिनेट ने ये अहम फैसला लिया है कि अब MPPSC या अदर एग्जाम के लिए एमपी से दूसरे राज्यों को, मतलब दूसरे राज्य के अगर एमपी में फार्म भर रहे हैं, परीक्षा दे रहे हैं, तो उनके लिए आयु सीमा जो है पैंतीस साल निर्धारित कर दी गई है। हालांकि पहले ये सीमा थी इक्कीस से लेकर के अट्ठाईस वर्ष के बीच वाले लोग ही इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अब ये क्या होगा, इक्कीस से लेकर के पैंतीस साल की उम्र तक के लिए MPPSC में अप्लाई कर सकते हैं। वहीं अगर अदर एग्जाम की बात करें, चाहे वो vypam के द्वारा हुए तृतीय चतुर्थ श्रेणी का, तो वहाँ पर भी यहाँ देखा गया है स्पष्ट कि अठारह से बत्तीस वर्ष तक के लोग इसमें जो है अप्लाई कर सकते हैं। मतलब कह लें कि एमपी में अब कंपटीशन हो जाएगा बहुत ज़्यादा और अब इसमें फाइट करना होगा अपन को और ज़्यादा, मतलब एमपी के जो व्यक्ति हैं उनको थोड़ा और मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर अब बाहर के लोग भी, एमपी से बाहर के लोग भी यहाँ पर अप्लाई करेंगे और यहाँ पर उनके लिए कंपटीशन थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पर कैबिनेट का ये फैसला है और ये क्यों फैसला लिया गया है, ये पिछले वीडियो मैंने बताया था आपको कि यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर की जो एग्जाम हुए थे MPPSC में, उसमें आयु को लेकर के किसी एक व्यक्ति ने याचिका लगाई थी, जिसके आधार पर हाईकोर्ट ने ये डिसीजन दिया था और उसी के आधार पर फिर कैबिनेट को इस पर ये फैसला लेना पड़ा। तो इस प्रकार से अब जो है फिलहाल पर जो आयु सीमा है वो पैंतीस साल हो गई है। अब इसमें कई लोगों ने, कई मंत्रियों ने इसमें अपने अपने तर्क दिए थे, जैसे तुलसी सिलावट ने दिया था कि कम से कम ऐसे युवाओं को यह लाभ दिया जाना चाहिए जिन्होंने दसवीं बारहवीं की परीक्षा या तो मध्य प्रदेश से पास की हो या इसके बाद उच्च शिक्षा भले ही कहीं बाहर की हो, उनको इनका लाभ देना चाहिए। इसके अलावा कई बहुत सारे मंत्री हैं, उन्होंने अलग अलग अपने तर्क दिए, लेकिन फिलहाल पर ये यहाँ पर हुआ है कि राज्य सरकार के बाहरी युवाओं के लिए सरकारी सेवा में आयु सीमा नए सिरे से तय कर दी गई है। इसे मंगलवार को ही कैबिनेट की बैठक में मंजूरी दे दी गई है। ये नई आयु सीमा का बड़ा फैसला बाहरी राज्यों के युवाओं को मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग MPPSC की सीधी भर्ती में होने वाली परीक्षाओं में होगा। और अब इक्कीस वर्ष से पैंतीस वर्ष तक की आयु के बाहरी युवा मध्य प्रदेश में नौकरी के पात्र होंगे। पहले यह सीमा इक्कीस से अट्ठाईस वर्ष थी, जबकि मध्य प्रदेश के युवाओं के लिए MPPSC की राज्य पत्रित परीक्षाओं की आयु सीमा इक्कीस से पैंतीस साल है। बाहरी के लिए यह आयु की पूर्ववर्ती सीमा को सुप्रीम कोर्ट ने चुनौती दी थी, जिस पर कोर्ट ने सभी के लिए शासकीय सेवाओं में भर्ती की आयु सीमा का समान रखने का आदेश दिया था और इसी आदेश के पालन में राज्य सरकार ने नई आयु सीमा तय की है। हालांकि इस फैसले का सरकार के आधा दर्जन से ज़्यादा मंत्रियों ने कैबिनेट में ही विरोध किया। उनका कहना था कि तेलुगु, तमिल और कन्नड़ भाषी प्रदेशों में जब स्थानीय युवाओं को रोजगार में विशेष सहूलियत दी गई है तो मध्य प्रदेश में ऐसा क्यों नहीं कर सकते। तो इस प्रकार से ये एक न्यूज़ थी जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यहाँ पर एक चीज़ का और डिसीजन लिया गया है कि यहाँ पर 10 परसेंट आरक्षण को इस माह के अंत तक लागू कर दिया जाएगा। यहाँ पर सामान्य वर्ग को मध्य प्रदेश में आर्थिक आधार पर 10 फीसदी आरक्षण देने का रास्ता तकरीबन साफ हो गया है। इसके लिए गठित कैबिनेट सब कमेटी ने आरक्षण देने की अपनी अनुशंसा करके रिपोर्ट शासन को सौंप दी है। अब शासन इसे कैबिनेट में ले जाकर सभी क्षेत्रों में इसे लागू कराएगा। तो इस प्रकार से इसी माह के अंत तक आरक्षण के आदेश जारी किए जाएंगे। तो इस प्रकार से ये न्यूज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। तो अब इस आधार पर हमें अपनी जो एग्जाम की तैयारी है थोड़ी और तेज़ करनी पड़ेगी और कंपटीशन यहाँ पर बहुत ज़्यादा हो जाएगा, तो हमें उस हिसाब से तैयारी करनी पड़ेगी। अगर आप इस तरीके की न्यूज़ यहाँ पर चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।